नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में आज 9000 जगहों पर 10 लाख लोग सुनेंगे मन की बात। प्रदेश भाजपा की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात के सौवें संस्करण की पूर्व संध्या पर शनिवार को दीपोत्सव का आयोजन किया गया। इसके तहत प्रदेश भाजपा कार्यालय के साथ साथ जिला मुख्यालयों पर दीप जलाया गया। प्रदेश भाजपा कार्यालय में आयोजित कार्यक्रम में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा कि मन की बात कार्यक्रम विश्व स्तर पर संवाद का सबसे बड़ा कार्यक्रम है, जो भारत जैसे लोकतांत्रिक देश के जन जन को अपने प्रधानमंत्री से जोड़ता है। इक्यासी विधानसभा में इक्यासी सौ स्थानों के अतिरिक्त नौ सौ विशेष स्थान निर्धारित किए गए हैं। Jharkhand में कुल नौ हजार स्थानों पर कार्यक्रम आयोजित होने वाले कार्यक्रम में दस लाख लोग शामिल होंगे। प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि यह अनूठा और ऐतिहासिक कार्यक्रम एक दिए की तरह भारत के हर घर को प्रकाशित करता है। दीपोत्सव कार्यक्रम में क्षेत्रीय संगठन महामंत्री नागेंद्र त्रिपाठी, सुबोध सिंह गुड्डू, नवीन जायसवाल, संजय सेठ, के के गुप्ता, सूरज चौरसिया, शिव पूजन पाठक समेत कई कार्यकर्ता शामिल हुए। बता दें, श्री प्रकाश ने कहा है कि 30 अप्रैल को दिन के 11 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मन की बात कार्यक्रम के सौवें संस्करण का प्रसारण होगा। इसको लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। Jharkhand पर मौसम मेहरबान है। अप्रैल के दूसरे सप्ताह में जिस तरह की गर्मी बढ़नी शुरू हुई थी, उसने यहां के लोगों को चिंता में डाल दिया था। गोड्डा में पारा 45 के पार जा चुका था, लेकिन तीसरे सप्ताह से मौसम ने अपना मिजाज बदल दिया है। अब सवाल है कि यह सिलसिला कब तक जारी रहेगा। बता दें, Ranchi के मौसम केंद्र के मुताबिक अगले एक सप्ताह तक Jharkhand के लोगों को गर्मी नहीं सताएगी। Jharkhand में आगामी पाँच मई तक आसमान में आंशिक बादल छाए रहेंगे। इस दौरान जगह जगह मेघ गर्जन के साथ हल्की बारिश भी हो सकती है। वहीं अधिकतम तापमान 35 से 36 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। हालांकि 29 अप्रैल को जमशेदपुर और सरायकेला में अधिकतम तापमान सैंतीस डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। jac board रिजल्ट जल्द होगा घोषित, एसएमएस से भी देख सकते हैं रिजल्ट। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल यानी जैक बोर्ड जल्द ही दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट घोषित करेगा। रिपोर्ट्स की माने तो इंटर, आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स व मैट्रिक के रिजल्ट मई में घोषित किए जाएंगे। हालांकि अभी तारीख और समय के जारी होने के संबंध में आधिकारिक पुष्टि नहीं है। बता दें, छात्र जैक दसवीं और बारहवीं का result jac dot Jharkhand dot G O V dot in पर चेक कर सकते हैं। वहीं आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स के लिए जेएसी बारहवीं परिणाम 2023 डाउनलोड करने के लिए छात्रों को लॉगिन विंडो में अपने रोल कोड और रोल नंबर का उपयोग करना होगा। इसके अलावा छात्र एसएमएस के जरिए भी अपना रिजल्ट देख सकते हैं। वहीं दसवीं के रिजल्ट के लिए टाइप में जे एच ए दस फिर स्पेस देकर रोल नंबर लिखे और इसे पाँच छः सात छः सात पाँच जीरो पर भेजें।
भगवान जगन्नाथ के दरबार पहुंचे cm Hemant. मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने अपनी पत्नी कल्पना सोरेन के साथ उड़ीसा के पुरी स्थित भगवान जगन्नाथ के मंदिर में विधि विधान से पूजा अर्चना की। उन्होंने Jharkhand वासियों की उन्नति, सुख, शांति और स्वस्थ जीवन की कामना की है। इस मौके पर मंदिर प्रबंधन समिति की ओर से उन्हें भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा से जुड़ी फोटो फ्रेम भेंट की गई। इस दौरान उनके सचिव विनय कुमार चौबे भी मौजूद थे। बता दें, पूजा करने के बाद मुख्यमंत्री ने मंदिर परिसर में मौजूद भगवान जगन्नाथ के भक्तों का हाथ जोड़कर अभिवादन किया। यहाँ मीडिया से बात करते हुए cm Hemant सोरेन ने नक्सल समस्या पर भी अपनी बात रखी। उन्होंने कहा है कि नक्सलियों के खिलाफ लड़ाई आखिरी चरण में है और अगर उड़ीसा, छत्तीसगढ़, Jharkhand साथ आए और नक्सलियों के खिलाफ लड़ाई लड़े तो हमें जल्द ही सफलता मिलेगी। jac board इंटर परीक्षा की कॉपियों की जांच में मिला गाना और हनुमान चालीसा। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की परीक्षा समाप्त होने के बाद परीक्षार्थी रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। शिक्षकों की कॉपी जांचने की प्रक्रिया भी लगातार जारी है, लेकिन मूल्यांकन कार्य में लगे शिक्षकों को अंक देने में भारी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बता दें, परेशानी की वजह है परीक्षार्थियों का उत्तर लेखन। दरअसल कॉपियों की जांच में लगे शिक्षकों को कई ऐसी कॉपियां मिली हैं जिनमें छात्रों ने हूबहू प्रश्न को उत्तर दिया है। किसी ने प्रश्न पत्र के सभी निर्देशों को क्रमवार उतार दिया है। ऐसे में उत्तर पुस्तिकाओं की जांच कर रहे शिक्षकों की हंसी छूट रही है। वहीं शिक्षकों की माने तो कई उत्तर पुस्तिका ऐसे भी मिले हैं जिसमें छात्रों ने उत्तर को बड़ा करने के लिए हनुमान चालीसा लिख दिया है। कुछ ने फिल्मी गाने को बोल लिख दिए हैं। वहीं एक परीक्षार्थी ने तो पूरे अंक देने के लिए शिक्षक के अनुरोध तक कर डाला। उन्होंने लिखा है, सर मैंने मेहनत से परीक्षा की तैयारी की है, अतः आपसे अनुरोध है कि मुझे पूरे अंक दे, क्योंकि मुझे Ranchi के सेंट जेवियर कॉलेज में एडमिशन लेना है। आदिवासी बच्चों के साथ झूमे cm Hemant. Jharkhand के cm Hemant सोरेन आदिवासियों के लिए किस जैसे संस्थान का समर्थन करने के लिए तैयार हैं। दरअसल ये बातें cm Hemant सोरेन ने तब कही जब वह और उनकी पत्नी कल्पना सोरेन एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए उड़ीसा गए हुए थे। बता दें कि इस कार्यक्रम में उड़ीसा के KIIT और KISS संस्थानों के चालीस हजार आदिवासी छात्र एकत्रित हुए थे। यहाँ Kalinga institute of industrial technology और Kalinga institute of social science के समारोह में जनजातीय छात्रों की भारी भीड़ से प्रभावित सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार Jharkhand में KISS जैसे संस्थान के लिए सहायता प्रदान करने में संकोच नहीं करेगी। धनबाद में टला बड़ा हादसा, भूधंसन में पांच लोग घायल, एक की मौत। Jharkhand के धनबाद जिले के निरसा थाना क्षेत्र के चापापुरी कोलियरी का नौ नंबर बंद खदान एवं बैजरा कोलियरी के चौदह नंबर बंद खदान के समीप अवैध खनन के दौरान लगभग 200 मीटर के दायरे में शनिवार की शाम भयंकर रूप से भूधंसन हुई। भूधंसन की चपेट में देबियाना बावड़ी टोला का आधा दर्जन पक्का घर एवं बाउंड्री वॉल भी आ गई। भूधंसन के दौरान बंद खदान में अवैध उत्खनन हो रहा है। इसमें पांच लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिसमें एक व्यक्ति की मौत की चर्चा है।
आजसू का सामाजिक न्याय मार्च 30 अप्रैल को। आजसू पार्टी का सामाजिक न्याय मार्च 30 अप्रैल को निकलेगा। कार्यकर्ता मोराबादी मैदान स्थित बापू वाटिका से हरमू मैदान तक पैदल मार्च करेंगे। इसमें आजसू पार्टी के अध्यक्ष सुदेश महतो मुख्य रूप से शामिल होंगे। वह मौके पर आयोजित सभा को भी संबोधित करेंगे। राज्य स्तरीय सामाजिक न्याय मार्च के साथ पार्टी द्वारा आयोजित सामाजिक न्याय महीना का समापन होगा। इस मार्च में बड़ी संख्या में पार्टी के कार्यकर्ता भी भाग लेंगे। एक मई से उन्नीस जिलों में दैनिक मानदेय पर पुराने सेल्समैन बेचेंगे शराब। राज्य में एक मई से शराब की बिक्री के लिए सिर्फ पाँच जिलों के लिए ही प्लेसमेंट एजेंसी का चयन हो सका है। कुल उन्नीस जिलों के लिए अब तक प्लेसमेंट एजेंसी नहीं मिली है। यहाँ पुराने सेल्समैन के माध्यम से ही दैनिक मानदेय पर उत्पाद विभाग शराब की बिक्री कराएगा। बता दें, इन जिलों के उत्पाद अधिकारियों की देखरेख में ही दुकानों का संचालन होगा। यह व्यवस्था तब तक होगी जब तक कि वहाँ के लिए प्लेसमेंट एजेंसियों का चयन नहीं हो जाता। यह निर्णय कांके रोड स्थित उत्पाद भवन में हुई बैठक में लिया गया। इस बैठक में सभी जिलों के उत्पाद अधिकारी व मुख्यालय के वरिष्ठ अधिकारी शामिल थे। बता दें, बैठक में यह भी बात सामने आई है कि राज्य के सभी 24 जिलों को 10 जोन में बांटकर प्लेसमेंट एजेंसियों से टेंडर आमंत्रित किया गए थे। इसमें सिर्फ दो जोन के पाँच जिले गिरिडीह, देवघर, पलामू, गढ़वा व लातेहार जिले में ही शराब दुकानों के संचालन के लिए प्लेसमेंट एजेंसी मिले हैं। अवैध खनन के खिलाफ छापेमारी में 417 वाहन जब्त। Jharkhand में अवैध खनन और खनिजों के अवैध परिवहन के खिलाफ राज्यव्यापी कार्रवाई में 417 वाहन जब्त किए गए हैं। देर रात तक dumka को छोड़कर अन्य सभी जिलों की रिपोर्ट कंपाइल की जा चुकी है। मुख्य सचिव के निर्देश पर हर जिले में टास्क फोर्स ने छापेमारी कर अवैध परिवहन में शामिल वाहनों को जब्त करने के साथ ही इनके खिलाफ मामले भी दर्ज किए हैं। धन्यवाद।